समस्कार दोस्तों, वेलकम तो डॉक्टर पर्फ्यूम यूट्यूब चैनल, मेरा नाम है डॉक्टर सेदार्थ और आज हम बात करने वाले हैं 2021 के टॉप 5 पर्फ्यूम्स के बारे में जो की अलग-अलग category से है, category in the sense, अलग-अलग category of smell से वो बिलॉंग करते है और अलग-अलग brand से भी मैंने एक-एक fragrance को select किया है यह पांचो ही fragrance mid-range के है, तो आप इन पांचो में से कोई भी एक select कर सकते है और एक fragrance में आप invest कर सकते है, तो guys, list शुरू करने से पहले मैं दो और fragrance के बार में बात करना चाहता हूँ जो मैंने recently try किया है, Zara के blue spirit के बारे में यह fragrance guys, मैंने एक pocket perfume खरीदा है इसका, और मुझे बहुत ही अच्छा लगा यह वाला fragrance, काफी अच्छा projection देता है और काफी अच्छा lasting भी मिल जाती है हमको, मगर इसको list में मैंने इसलिए नहीं आड किया है, क्योंकि मैंने Zara के एक दूसरे fragrance को list में आड किया है मगर Zara के man blue spirit को भी आप consider कर सकते है, बहुत ही अच्छी fragrance है, और brand भी काफी अच्छा है value for money भी अच्छी मिल जाती है हमको, क्योंकि यह सारी fragrances, mid range वाले fragrances है और guys, दूसरा वाला जो है, दूसरा मैं suggest करना चाहूंगा, डेविड बेकम की तरफ से, जो signature वाला है न यह काफी सुन्दर लगा, मुझे यह मैंने recently try किया है, डेविड बेकम का signature का box कुछ इस तरह से दिखता है और bottle कुछ इस तरह से दिखता है guys, बहुत ही cute सा bottle है, और मुझे काफी premium भी लगाई यह signature bottle डेविड बेकम के brand से काफी budget में अच्छे fragrances आ रहे, तो एक अच्छा designer budget fragrance बन सकता है डेविड बेकम signature, मगर इसको add करने का reason यह नहीं है, क्योंकि थोड़ा सा यह महंगा पर जाता है हमको तो guys, top 5 का list शुरू करते है, number 5 में मैंने रखा है, Zara की तरफ से Zara का night pour home 2 बहुत ही बहतरीन एक fragrance है guys यह, और काफी जादा इससे compliments भी मिलते है इसमें हलका सा एक sweet note है, जिसकी वज़े से इसकी lasting काफी लंबी हो जाती है और इससे हमको अच्छी खासी projection भी मिल जाती है Zara का man silver भी है मेरे पास, मगर Zara के man silver से better perform करता है Zara का night pour home 2 और दूसरा आप Zara का blue spirit भी आप try कर सकते है तो guys, bottle कुछ इस तरह से दिखता है, मुझे इसका bottle काफी जादा premium लगा प्राइस के हिसाब से 1000 रूपीज के range में Zara night pour home 2 का bottle काफी premium है और smell भी काफी अच्छी है guys अगला जो fragrance मैंने top 5 में add किया है वो है अच्छी हमको एक long lasting मिल जाती है देविडव का मेरे गयर से एक ही fragrance है जो इतना चला है और वो चलने का reason भी है क्योंकि बहुत ही एक अच्छा smell है इसका budget में भी पर जाता है हमको और काफी premium smelling भी है lasting भी अच्छी खासी दे देता है हमको गाइस नमबर 3 पर मैंने जो फ्रेग्रेंस रखा है वो नौटिका की तरफ से नौटिका का वॉयज यह एक oceanic fragrance है गाइस इसमें एक salty sea salt का वाईब आता है और इसमें citrus note बहुत prominent आता है गाइस तो नौटिका की तरफ से नौटिका का वॉयज मैंने नमबर 3 पर रखा है बॉटल कुछ इस तरह से दिखता है नौटिका का वॉयज भी जो है वो amazon's most selling fragrance है और बहुत लोगों का यह go to wear होता है एक all time fragrance होता है और एक versatile fragrance होता है जिसको की वो office और evening दोनों पर लगा सकते है जो बाकी दो fragrances है गाइस उनको लिस्ट में add करने का reason है compliments और उनका uniqueness तो नमबर 2 पर जो मैंने रखा है वो गाइस Aramis की company से Aramis का EDT जवाला जो version है यह fragrance से मुझे काफी ज़ादा compliments मिलते है और बहुत ही एक unique smelling fragrance है अगर आपने Aramis के fragrances नहीं try किये तो आप ज़रूर try कर सकते है क्योंकि एक classic सा एक vibe देता है यह और काफी सुन्दर सा एक fragrance है गाइस इसके smell की अगर हम बात करें तो यह basically एक woody और एक leathery fragrance है इसमें opening में woodyness आता है और dry round में clearly काफी prominently leather note आता है जो की पूरे ही dry down में stay करता है इसका leather note तो इसके leather note की वज़े से इसको एक अलग ही uniqueness मिलती है और इसलिए मैंने इस fragrance को इस top file list में add भी किया है और इससे मुझे compliments भी काफी जादा अच्छे मिलते है इसके leather note और woody notes की वज़े से काफी लोग को ये पसंद भी आता है और ये long lasting भी काफी हो जाता है क्योंकि ये सारे notes की वज़े से इनको अच्छी खासी long lasting मिल जाती है number one पे guys हम सभी का सबसे जादा favorite club dino intense man का अर्माफ की तरफ से जो fragrance है yes guys इसको number one पे रखने का ये reason है क्योंकि 2021 में सबसे जादा अगर मुझे किसी से compliments मिले हो तो वो अर्माफ की तरफ से club dino intense man से मिला है box कुछ इस तरह से दिखता है guys और bottle भी कुछ काफी सुन्दर है मेरा वाला जो है वो pure पफा वर्जिन है 150 ml की quantity है करीब आपको EDT वाला जो है वो 2000 रुपे का पर जाता है और जो EDP और पफा वर्जिन है वो आपको 3000 रुपीज में मिल जाता है और आमेज़न फ्लिपकार्ट पे ऑफिशियल अर्माफ वाले ही सेल करते है तो यह ओरिजिनल परफ्यूम हमको मिल जाता है तो गाइस यही था आज का टॉप 5 का विडियो नंबर वन पे अर्माफ की तरफ से club dino intense man नंबर 2 पे अर्मिस का जो classic EDT है नंबर 3 पे मैंने रखा है नॉटिका की तरफ से नॉटिका का वॉयज नंबर 4 पे गाइस मैंने रखा है डेविडॉफ की तरफ से डेविडॉफ का cool water इसका bottle आपको दिखा देता हूँ बहुत ही सुन्दर एक bottle है 125 ml की quantity मिल जाती है काफी अच्छी quantity है इसकी और नंबर 5 पे गाइस मैंने रखा है जारा की तरफ से जारा का night pour home 2 तो गाइस यह अलग-अलग ब्रैंड से मैंने अलग-अलग उनके top fragrances सिलेक किये थे आज की वीडियो के लिए और इनके smell type भी अलग है कुछ oceanic है कुछ leathery fragrance है एक sweet fragrance है और एक fruity pineapple जैसा fragrance है और एक fresh fragrance भी है तो यह अलग-अलग category के fragrances मैंने सिलेक किये थे आप अपनी choice के हिसाब से आप अपनी liking के हिसाब से इन पाचों में से आप किसी को भी एक को सिलेक कर सकते है और आप अपने brand के हिसाब से भी आप जा सकते है पाचों ही अच्छे में खासे mid range fragrances है और काफी premium fragrances भी है जो हमको budget में मिल जाते है गाइस तो यही था 2025 का 2021 का टॉप 5 का लिस्ट गाइस कैसा लगा आज का वीडियो ज़रूर मुझे कमें सेक्षिन में बताइए चैनल को सब्स्राइब करना मत भूलेगा रब फ्रेंस थैंक यू फ्रेंस जहिं हुआ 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 है आद।